हाय एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ ढाबा स्टाइल चिकन करी की रेसिपी। आप इसे punjabi style chicken curry भी बोल सकते हैं। बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि मैम नॉनवेज की रेसिपी लेकर आइए। आप लोगों को मेरी नॉनवेज की रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आती है। आज इसीलिए मैं लेकर आई हूँ फिर से एक बार chicken curry की रेसिपी, वो भी डिफरेंट स्टाइल में। पहले मैं ऑलरेडी बहुत सारी chicken curry की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ आप लोगों के साथ और आप लोगों को वो बहुत ज़्यादा पसंद आई थी। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों का कि आप लोग मेरी नॉनवेज रेसिपीज़ को इतना पसंद करते हैं। आज मैं लेकर आई हूँ chicken curry की रेसिपी बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में, जो कि बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। मुझे उम्मीद है कि जैसे कि आपको पहले की रेसिपीज़ मेरी पसंद आई, उस तरह से ये रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आएगी। तो देख लेते हैं कैसे बनती है। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा Geetakinnu डॉट कॉम में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ। उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा।
तो सबसे पहले हम एक पैन रखेंगे गैस पे, उसमें मैं डाल रही हूँ दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब इसमें मैंने ऐड की है आठ से दस लहसुन की कलियाँ, एक इंच अदरक का टुकड़ा जिसे मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया था, और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ तीन प्याज जिसे मैंने स्लाइस कर लिया है। अब इस प्याज को हमें भूनना है जब तक कि इसका कलर हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। तो मीडियम फ्लेम पे इसे भूनेंगे। साथ ही मैं इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दूंगी, हाफ टी स्पून के करीब, जिससे कि जो प्याज है वो जल्दी भुन जाएगी। प्याज पानी छोड़ देती है और उसके बाद वो जल्दी फ्राई हो जाती है नमक ऐड करने से। तो यहाँ पे जो प्याज है उसका कलर चेंज हो गया है, काफ़ी अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इस मिक्सचर को हमें मिक्सी में पीसना है। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, इसके अंदर मैं ये मिक्सचर ऐड कर दूँगी और कोशिश करें इसे ठंडा करके पीसें, पर मैं इसे गर्म में ही पीस रही हूँ। अगर आप बिगनर हैं, आप ज़्यादा कुकिंग नहीं करते हैं तो प्लीज़ इसे ठंडा करके पीसेगा, आप जल भी सकते हैं। तो इसमें आप चाहे तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड किया था और इस तरह से मैंने इसका एक पेस्ट तैयार कर लिया है। अब हम फिर से सेम पैन लेंगे, उसमें दो टेबलस्पून सरसों का तेल डालेंगे। आप कोई और भी तेल ले सकते हैं, पर सरसों के तेल में नॉनवेज ज़्यादा अच्छा बनता है। तेल अच्छे से गर्म हो गया है, इसमें हम ऐड करेंगे हाफ टी स्पून जीरा।
एक तेज़ पत्ता, कुछ साबुत मसाले जिसमें दो हरी इलायची, एक काली इलायची, थोड़ी सी जावित्री, एक दालचीनी का टुकड़ा और कुछ काली मिर्च के दाने। तो इसे भी हल्का सा फ्राई कर लेंगे साथ में ही। तो हल्का हल्का फ्राई करना है, बहुत ज़्यादा जलाना नहीं है इसको। अब इसके अंदर हम ये पेस्ट ऐड कर देंगे जो हमने पेस्ट बना के रखा था। अब इस मसाले को हमें भूनना है फिर से, जैसे हमने पहले पकाया था, अब फिर से इसे भूनेंगे। तो मीडियम फ्लेम पे इसे मैं भून रही हूँ, अच्छे से भूनना है ताकि इसमें बिल्कुल भी कच्चापन ना रहे। तो जितना अच्छे से भूनेंगे उतना अच्छा चिकन में टेस्ट आएगा। तो यहाँ पे देखिए भूनते भूनते इस मसाले का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो बड़े लाल टमाटर की प्यूरी, मैंने इसे मिक्सी में पीस लिया था। तो इस मसाले को मैं फिर से भूनना है जब तक ये तेल ना छोड़ दे और इसका कलर चेंज ना हो जाए। साथ ही मैं इसमें ऐड कर दूंगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। नमक हमने पहले भी ऐड किया था इसलिए ध्यान से ऐड करिएगा। एक टेबलस्पून मैंने यहाँ पे ज़ीरा पाउडर ऐड किया है, एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ मैं, एक टीस्पून गरम मसाला और एक टेबलस्पून के करीब मैं यहाँ पर धनिया पाउडर ऐड करूँगी। अब इस इन्हें मिक्स कर देंगे और मसाले को अच्छे से भूनना है जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। और गैस को हम मीडियम पे रखेंगे और लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये मसाला जल सकता है। अब इसमें कलर के लिए मैं ऐड करूँगी कश्मीरी मिर्च एक टेबलस्पून। ये बहुत ज़्यादा तीखी नहीं होती है पर ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आता है इससे। आप चाहे तो देगी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मसाले को हम अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसाला तेल ना छोड़ दे। तो मीडियम फ्लेम पे इस तरह से लगातार चलाते हुए भूनेंगे, नहीं तो मसाला नीचे लग सकता है। अगर मसाला लग जाएगा फिर इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। ये देखिए इस तरह से मैं आपको क्लोज़अप में दिखा रही हूँ। तो अच्छे से आपको भूनना है इसे, बिल्कुल भी कच्चापन नहीं होना चाहिए। अगर कच्चापन होगा तो फिर अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। तो इसे मैं धीमी आंच पे रख देती हूँ, तब तक मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पे मैंने लिया है एक किलो चिकन, जिसे मैंने अच्छे से तीन से चार बार धो लिया है। अब यहाँ पे जो मसाला है वो हमारा अच्छे से भुन गया है, मसाले ने तेल छोड़ दिया है। अब इसके अंदर हम चिकन ऐड कर देंगे। तो ये सारा चिकन मैं इसमें ऐड कर दूँगी।
चिकन को हमने यहाँ पे पहले फ्राई नहीं किया है, इसलिए मैं यहाँ पर इसे कम से कम 10 मिनट मसालों के साथ भूनूँगी, जिससे कि जो मसाले का फ्लेवर है वो अच्छे से चिकन में चला जाए। और चिकन जब हम मसाले के साथ भूनते हैं तो ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। बहुत बार आपने देखा होगा मेरी चिकन रेसिपीज़ में मैं चिकन को फ्राई करके डालती हूँ, उससे एक डिफरेंट टेस्ट आता है। इस तरह से भूनेंगे तो अलग टेस्ट आएगा। तो इसे मैं ढक देती हूँ और इसे बीच-बीच में चलाते हुए 10 मिनट तक कम से कम मैं भूनूंगी इसे। इस तरह से ही आप गैस को धीमा कर दीजिएगा, नहीं तो मसाला जल सकता है, क्योंकि इसमें हमने बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं किया है। तो इसलिए गैस को लो मीडियम पे रखें भूनते टाइम, ताकि मसाला नीचे से लगे नहीं। और धीरे-धीरे खुद ब खुद पानी छोड़ता रहेगा और हमारा जो मसाला है पकता रहेगा चिकन के साथ। तो 10 मिनट इस तरह से मैं भूनती रहूँगी। आप देख सकते हैं इसमें पानी आ गया है, क्योंकि चिकन पानी छोड़ता है, भूनते भूनते ये पानी छोड़ना शुरू कर देगा। तो क्लोज़अप में दिखाती हूँ आपको, ये देखिए चिकन ने किस तरह से पानी छोड़ दिया है। और चिकन को मुझे 10 मिनट हो गए हैं भूनते भूनते। तो इस तरह से आपको काफ़ी अच्छे से भूनना है। अगर आप कम भूनेंगे तो चिकन में बिल्कुल भी अच्छा टेस्ट नहीं आएगा। भूनना बहुत ज़रूरी है, 10 मिनट तक ज़रूर भूनें इसे। तो चिकन काफ़ी अच्छे से भुन गया है। अब मैं इसमें पानी ऐड कर दूंगी। अगर आप सूखा बनाना चाहते हो तो एक गिलास पानी ऐड करिए, अगर ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो डेढ़ से दो गिलास पानी ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं करीब डेढ़ गिलास पानी ऐड करूँगी। मैं हल्की ग्रेवी रखूँगी, बहुत ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं चाहिए मुझे, बहुत ज़्यादा सूखा भी नहीं चाहिए। तो डेढ़ गिलास के करीब मैंने इसमें पानी ऐड किया है। अब इसके बाद हम इसे कवर करके पकाएंगे। चिकन ऑलरेडी आधा गला हुआ है तो हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं लगेगी इसे पकाने में। ढक देते हैं और ढक कर इसे तब तक पकाना है जब तक कि चिकन अच्छे से गल ना जाए। तो हम लास्ट में इसमें ऐड कर देंगे, जो कि मैं डालना भूल गई थी। लास्ट में हमेशा इसमें ऐड करें chicken masala, जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आता है और इसकी खुशबू उड़ ना जाए, इसलिए मैंने इसे पहले नहीं डाला था, हमेशा लास्ट में ऐड करें। इसे मैं ढक देती हूँ और तब तक पकाएंगे जब तक कि चिकन अच्छे से गल ना जाए। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं चिकन हमारा गला है या नहीं। तो ग्रेवी आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से पक चुकी है और किनारे किनारे तेल भी आ गया है। जब तेल साइड से आ जाता है तो इसका मतलब चिकन हमारा पक चुका है। ये देखिए मैं इसे दबा के देख रही हूँ, चिकन हमारा अच्छे से गल गया है और इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, नहीं तो ये बहुत ज़्यादा गल जाएगा और ग्रेवी भी थिक हो चुकी है। तो इसे मैं बंद करके दो मिनट के लिए छोड़ दूँगी। गैस मैंने बंद कर दी थी और उसके बाद आप इसका कलर देख सकते हैं कितना अच्छा आ जाता है, क्योंकि तेल ऊपर आ जाता है। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं। ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। बनाना आपने देखा कितना इजी था, कोई भी मुश्किल नहीं है। जब आप इसे बनाएंगे तो मेरी आ, मुझे उम्मीद है कि आप इसे बार बार बनाना पसंद करेंगे, इतना ये टेस्टी लगता है। आप इसे रोटी के साथ, नान के साथ, चावल के साथ, किसी के साथ भी खा सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये आपको पसंद आने वाला है। इस बार इस रेसिपी को मेरे ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर पहले की वीडियोस देखना चाहते हैं तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। जितनी भी मेरी नॉनवेज रेसिपीज़ हैं आप लोगों को बहुत पसंद आती है, जिन लोगों ने नहीं देखी है तो वो उन लिंक पे क्लिक करके देख सकते हैं। तो आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ।